हेलो दोस्तों, हमारे किचन में आप सबका स्वागत है। वैसे आप लोग ने अंदाज लगा ही लिया होगा कि आज मैं जो रेसिपी लेकर आई हूँ वो कुछ अलग है। इसको देखकर पता चलता है कि ये कुछ स्पेशल बनने वाला है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमने एक कढ़ाई में आधा चम्मच ऑयल लेना है। ऑयल में हमने एक चौथाई चम्मच जीरा, एक चौथाई चम्मच अजवाइन, आठ दस बारीक कट की हुए लहसुन, चार से पाँच बारीक कट की हुई हरी मिर्च और दो लंबे शेप में कट की हुई प्याज हमको ऑयल में ऐड करना है और इनको अच्छे से मिक्स कर देना है। जब प्याज मिर्च का कलर चेंज हो जाएगा तब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक और आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और इनको दो मिनट लो फ्लेम पर पकने देंगे। और अब हम इसमें बॉईल और मैश किए हुए आलू ऐड करेंगे और आलू को हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं और हम आलू को भी लगभग दो से चार मिनट के लिए पकने देते हैं। और अब हम इसमें कुछ बारीक कटा हुआ धनिया ऐड कर देते हैं। धनिया ऐड करने के बाद एक बार फिर हम इस सब, इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और ये देखिए फ्रेंड, हमारी जो स्टफिंग है वो बनकर तैयार हो चुकी है। अब हम मैदे में दो चम्मच घी ऐड कर करके और मैदे को घी में इस तरीके से मिक्स करेंगे। और अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी करके एक सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। फ्रेंड, यहाँ पर डो जो तैयार करना है वो आपको ज़्यादा टाइट या मुलायम नहीं तैयार करना है। आप एक परफेक्ट सॉफ्ट डो तैयार कर सकते हैं। और अब हम इसके छोटे-छोटे पेड़े तैयार करेंगे। पेड़े तैयार करने के बाद हम इसको चकले बेलन से गोल शेप में एक रोटी बेलनी है, जो कि हमको पतली ही बेलनी है, ये ज़्यादा मोटी नहीं होना चाहिए। अब हमने जो स्टफिंग तैयार की थी उसको गोल गोल लड्डू का शेप देकर हम इस रोटी पर बीचों बीच रखेंगे और अपनी रोटी को इस तरीके से मोड़ करके और रोटी को गोल शेप दे देंगे और इसका जो ऊपर का एक्स्ट्रा पार्ट है उसको निकाल देंगे। और ये देखिए फ्रेंड, हमको इसको कुछ इस तरीके से गोल लड्डू जैसा शेप देना है, एक परफेक्ट शेप है इसका। और ये जो चावल है वो मैंने
एक घंटे पहले पानी में दो ड्रॉप ग्रीन कलर की डाल करके भिगो कर रखे थे और इनका, इनको पानी से निकाल लेना है। और इस तरीके से हमने जो गोल शेप दिया हुआ है अपने नाश्ते को, उसके ऊपर हम चावल को इस तरीके से लगा लेते हैं और हमको एक भाप खिलाने के लिए नाश्ते को इस तरीके की जाली चाहिए और जाली पर हमको ऑयल लगा देना है एक ब्रश से। और हमने जो नाश्ता बनाने वाले हैं उसको हमको जाली पर इस तरीके से रखना है। तो हमने सारा नाश्ता इस पर इस तरीके से रख दिया है और एक कढ़ाई में हमने एक गिलास पानी और उसके ऊपर स्टैंड रखा हुआ है और हम लो मीडियम कर देते हैं गैस का और इसको अच्छे से ढक करके और इसको लगभग आठ दस मिनट के लिए पकने देंगे। ये देखिए फ्रेंड, भाप खिलाने के बाद में इसके जो चावल है ना, वो बिल्कुल पक जाते हैं। इनको ज़रा भी फेंकने की या छांटने की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि ये बिल्कुल अच्छी तरीके से जैसे बॉईल किए हुए चावल होते हैं उसी तरीके से बनकर तैयार हो जाते हैं। तो अगर आप इनको एक बार ट्राई करना चाहते हैं तो ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि एक बार ट्राई करने के बाद आपका इसको खाने का मन बार-बार करेगा। मुझे तो ये बहुत पसंद आए और अगर आपको भी ये पसंद आए हो तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।